हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि घर पर ही NPK मतलब नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम का जो मिक्सचर मार्केट में मिलता है, उससे बेहतर क्वालिटी का NPK हम घर पर कैसे बना सकते हैं, बिल्कुल आसानी से, बिना कोई मेहनत के और बिल्कुल फ्री फंड में। फेंकने वाली चीज़ों को हम रखेंगे करके स्टोर और उससे हम बनाएंगे NPK जो हमारे घर पर उपलब्ध होता है सामान, उससे बिना किसी मेहनत के, बिना किसी झंझट के। और मैं दिखाऊंगी इसे प्लांट में कैसे डालना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो और किस किस चीज़ों में हम डाले हैं और इसका क्या क्या फ़ायदा हुआ है, रिज़ल्ट मैं आपको दिखाऊंगी इसी वीडियो में। तो वीडियो को चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आप सबका आपके अपने ही चैनल gardening with moms में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले हम लेंगे बनाना पील्स, उसके बाद हम लेंगे प्याज का छिलका। क्वांटिटी हम कोशिश करेंगे कि सभी का इक्वल रखें, जितना बनाना पील्स लिए हैं उस हिसाब से अनियन पील्स लेंगे और उसी हिसाब से हम अंडे का छिलका लेंगे। तो अगर हम एक की क्वांटिटी बढ़ाएंगे तो दोनों इंग्रेडिएंट्स की भी क्वांटिटी हम बढ़ा लेंगे। तो इस तरीके से सभी को धूप में हमें ड्राई कर लेना है। ड्राई आराम से तीन से चार दिनों में आप धूप में रख दीजिए, ये अपने आप ड्राई हो जाते हैं। अंडे का छिलका अगर आप ड्राई नहीं भी किए हैं तो चलेगा, क्योंकि वो ऑलरेडी ड्राई रहता है। और बाकी जो चीज़ें हैं उन्हें आप ड्राई ज़रूर कर लें। ड्राई कर लेने से क्या होता है कि जब आप इसे स्टोर करके रखेंगे, एक प्लांट में आपने डाल दिया और कुछ पाउडर जो है आपका बच गया तो उसे आप फेंकेंगे नहीं, स्टोर करके रखेंगे। तो जब स्टोर आप करेंगे तो उसमें किसी की तरह का फंगस नहीं लगे, उस वजह से आपको पहले इसे ड्राई करके ही यूज करना है। तो ड्राई आपने कर लिया है इस तरीके से, काफ़ी आराम से ये धूप में आप रखिए, अपने आप ड्राई हो जाता है। उसके बाद मिक्सर ग्राइंडर में आपको इसको ग्राइंड कर लेना है। काफ़ी आसानी से एक से दो मिनट के अंदर ये इस तरीके का पाउडर बन जाता है। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने इतना सारा क्वांटिटी जो है एक डब्बे में बना करके रखा हुआ है और टाइम टू टाइम मैं अपने हर तरीके का प्लांट में देते रहती हूँ। और जिस तरीके से मैं डालती हूँ वो भी मैं आपको बताऊँगी, वो तरीका आप अपनाइएगा तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जिस पौधे में आपकी ग्रोथ नहीं हो रही है, काफ़ी दिनों से आप उसे लगाए हुए हैं लेकिन उसे फ्लावरिंग नहीं हो रही, न्यू शूट्स नहीं आ रहे हैं, नए पत्ते नहीं आ रहे हैं, तो उसमें यह काफ़ी हद तक मददगार होता है। ये देखिए दोस्तों, ये मेरा मधुमालती का प्लांट है। ये करीब चार साल पुराना प्लांट है। कभी-कभी इसमें गर्मियों के सीज़न में फ्लावरिंग होती है और कभी-कभी ये सालों भर ऐसे ही रेस्ट मोड में ही रहता है। इसमें नए पत्ते भी बहुत मुश्किल से आते हैं। ये मैंने cutting से ग्रो किया था चार साल पहले, उस हिसाब से इसकी एवरेज ग्रोथ काफ़ी कम है। लेकिन जब से मैंने इस fertilizer का इस्तेमाल इसके ऊपर करना शुरू किया है तो मुझे थोड़ा उम्मीद जगा है कि इस बार गर्मियों में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करेगा, क्योंकि ग्रोथ इसमें हो रही है, नए नए शूट्स, नए नए ब्रांचेस आ रहे हैं। तो सबसे पहले आपको मिट्टी ड्राई कर लेनी है, पानी एक दिन इसमें नहीं डालना है। तो दूसरे दिन मिट्टी इस तरीके से ड्राई हो जाएगी। थोड़ी हल्की गुड़ाई कर लेना है इसके रूट्स बॉल को डैमेज किए बगैर। हल्की मिट्टी को भुरभुरा बना लेना है। गुड़ाई करने के बाद जो है अब इस तरीके से आपको एक स्पेस बनाना है पॉट में।
कोशिश करें कि इस fertilizer को आप डायरेक्ट रूट के पास ना डालें। जो ब्रांच होता है बीच में जो आपके पॉट में लगा हुआ है उसके पास मत डालिए, उसके चारों तरफ जो है एक इस तरीके से जगह बना लीजिए और इसके चारों तरफ किनारे किनारे गमले का जो एरिया है आपका उसके किनारे किनारे आप इस NPK को डालिए। और ये मेरा 12 इंच का पॉट है, तो आप मैं इसमें आपको डाल करके दिखा रही हूँ तीन से चार चम्मच। अगर आपका पॉट इससे छोटा है, छोटे पॉट में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, तो एक से दो चम्मच डालिए, या बहुत ही छोटा पॉट है तो उसमें आधा चम्मच डालिए। और अगर 12 इंच से बड़ा है तो आप इसे पाँच से छः चम्मच या पॉट के हिसाब से आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा या घटा सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है। अगर आप इस गलती से fertilizer ज़्यादा भी डाल दिए तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से आप इसकी मिट्टी इस ऊपर से जो हमने मिट्टी हटाई थी उसी मिट्टी को वापस से इस तरीके से डाल करके इस fertilizer को अंदर की तरफ छुपा देना है। इसके बाद हमें एक काम और करना है जो बहुत ही ज़रूरी है। किसी भी तरीके का fertilizer डालते हैं, खास करके होममेड ऑर्गेनिक fertilizer, उसके बाद आपको पानी डालना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें हमने इंग्रेडिएंट्स को छुपाया है तो हल्के हल्के से ही हम इसमें पानी डालेंगे ताकि वो बाहर ना आ जाए। इस तरीके से पानी हमें धीरे धीरे करके डालना है और इसे बस एक दिन के लिए इस तरीके से छोड़ देना है। ओवर वाटरिंग नहीं करना है। ये ख्याल रखना है कि पानी देते वक्त नीचे से ड्रेनेज होल से अभी ना निकले। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं, ये तो हो गया डालने का प्रक्रिया। इसे दोबारा कब हम डालेंगे तो इसे पंद्रह दिन के बाद ही डालिएगा। किसी भी fertilizer का आप इस्तेमाल करते हैं पंद्रह दिन का गैप कम से कम ज़रूर होना चाहिए। दोस्तों इसके बाद हम देखेंगे किस किस तरीके का प्लांट में मैंने इस fertilizer को यूज किया और क्या रिजल्ट पाया। लेकिन उससे पहले हम देखेंगे जिन्होंने मेरे पिछले वीडियो में सही जवाब दिया था। तो कूड़े कचरे के ढेर से हम बहुत सारी फूल और सब्जियां पा सकते हैं। पहला जवाब है शीला सूर्या। और चाय के कप में प्लांट कैसे लगाएं, इसमें सही जवाब दिया है उर्मिला संतोष, प्रतिभा बगिया, गुणवंती बेन मित्तल, यशिका सिंह गार्डन, नैना खरे और ममता जी ने। और ये रोज़ के ऊपर बहुत अच्छी वीडियो आई थी, इसमें दिया है सुकृति सरोज सिन्हा, नीमा शाह ने। तो इनका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। आप भी हमारे साथ इस तरीके से जुड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो में भी मैं पूछूंगी आपसे एक सवाल। तो ये देखिए, ये बोगनविलिया की cutting है, इन्हें बड़ी जल्दी है फ्लावरिंग करने की, क्योंकि मैं इसी तरीके की होममेड fertilizer अक्सर इन्हें पंद्रह दिन के गैप में डालते रहती हूँ, कभी NPK, कभी कुछ और, कभी कुछ और, लेकिन वो हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक और होममेड ही रहता है। तो इसमें दोस्तों अगर आप कोई fertilizer और यूज़ नहीं करते हैं तो ये जो मैंने NPK बताया है आपको, इस तरीके से आप बनाइए और अपने जितने भी प्लांट्स हैं सभी तरह के प्लांट्स में आप इसे आजमाइए। आपको बहुत ही जल्दी फ्लावरिंग और पौधों में नए नए ग्रोथ दिखना स्टार्ट हो जाएंगे और पौधे बहुत जल्दी से बढ़ेंगे और हेल्दी भी बनेंगे। तो ये fertilizer को आप सर्वगुण संपन्न कह सकते हैं। अगर आप कोई fertilizer नहीं बनाते हैं, टाइम नहीं है, तो ये fertilizer आप ज़रूर बनाइए। काफ़ी ईजी प्रोसेस है इसका। इस fertilizer का इस्तेमाल आप एक महीने के बाद ही अपने पौधे में देखिएगा, इस्तेमाल करने के बाद काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलता है। तो दोस्तों अगर आप अंडा यूज़ नहीं करते हैं, वेजिटेरियन हैं, तो उसके जगह आप खा, पान में खाने वाला चूना इस्तेमाल कर सकते हैं। और यही मेरा आज का सवाल है कि अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो उसके जगह पर आप क्या यूज़ कर सकते हैं।
दोस्तों, जवाब मुझे आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। जवाब के अलावा अगर प्लांट से रिलेटेड कोई समस्या है तो मुझे कमेंट सेक्शन से आप कांटेक्ट कीजिएगा। मैं पूरी कोशिश करती हूँ आपके हर समस्या का हल निकालने का। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much for watching this video. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।